आज की इस एपिसोड में हम डिसकस करने वाले हैं टाटा पाबर एश्टॉक के बारे में अवर एल इस श्टॉक में कल हमने देखा कि 200 ए मुविंग एबरेज के प्राइस के पास में क्लोजिंग थी और आज के ट्रेडिंग सिसन में इस श्टॉक ने जो लो बनाया वो अराउंड 214 के आसपास का था वल्लिम अराउंड 1 करोर के आसपास का है यह बात जरूरी है कि जब तक यह श्टॉक 218 उनीश के उपर का सस्टेन करता या क्लोजिंग देता है तभी तक इस श्टॉक में लोंग रहना है अगर 218 के नीचे की क्लोजिंग होती है तो श्योली स्टॉक टेडर इस श्टॉक से एगजिट कर सकते हैं लेकिन वहीं दूसरी तरफ medium to long term investor के लिए ये एक golden opportunity है 220 से लेकरके 200 तक का price एक consolidation price भी है लेकिन investor के लिए चाहे तो इस stock को accumulate या फिर average out किया जा सकता है जहां इस stock में 190 के नीचे के price को stop loss लगा करके पहला target 240-50 और दूसरा target 350-400 तक का लिया जा सकता है 400 तक के target यानि कि यहां से double के आसपास का जो price है within maximum 1.5 year to 2 year के duration में दिख सकता है और 240-260 के जो target है within 6 month के duration में इस stock में दिख सकता है